हेलो टू ऑल चलिए तो एक्सरसाइज 14.3 से चैप्टर कंटिन्यू रखते हैं। देखो 14.3 में आपको MEDIAN फाइंड करना है। MEDIAN का सिंबल है एम। इसका फॉर्मूला रहेगा L plus N upon two minus C F, C F यानी cumulative frequency, divided by F multiply by H. Okay, तो पहले क्लास बना लेते हैं इसमें। जो क्वेश्चन में आप लेफ्ट साइड पे देख रहे हो, क्लास में दिया हुआ है 65 टू 85, 85 टू 105, 105 टू 125, 125 टू 145, 165 टू 185 एंड 185 टू 205। चलिए अब नंबर ऑफ कंज्यूमर्स यानी एफ आई हमें लिखना है। एफ आई है 4 5 13 20 14 8 एंड 4। ओके, अब इसमें सी एफ बनाना होता है हमें। सी एफ यानी कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी। देखो पहला सी एफ सेम ही रहता है, 4 का 4 ही रहेगा। नेक्स्ट वन से आपको प्लस करते जाना है। 4 प्लस 5 9, 9 प्लस 13 22, 22 प्लस 20 42, 42 प्लस 14 56, 56 प्लस 8 64, 64 प्लस 4 68। तो ये आपका जो लास्ट वाला नंबर आता है वो आपका एन है। जब आप इस एफ आई का टोटल करोगे तो भी आपको 68 ही मिलेगा। ठीक है, तो ये एन की वैल्यू मिल गई। अब हमें क्या चाहिए, एन अपॉन टू चाहिए पहले। N upon two is equals to 68 upon two, that will be equals to 34। अब आपको देखना है कि सी एफ में 34 से वैल्यू कौन सी इंक्रीज़ हो रही है। तो देखो ये स्मॉलर है, ये स्मॉलर है, ये स्मॉलर है, यहाँ पे 34 से वैल्यू बढ़ गई, 34 से ज़्यादा हो गई। तो इस पे हम बॉक्स बना लेते हैं। ये हमारा MEDIAN क्लास हो गया। इसमें जो लोअर लिमिट है वो हमारा एल होगा, इसमें जो फ्रिक्वेंसी है वो हमारी एफ होगी, और सी एफ जो है वो मीडियन क्लास के ऊपर वाला लेना है, जो बॉक्स बनाया उसके ऊपर वाला सी एफ लेना है आपको। तो ये आपकी सी एफ की वैल्यू हो गई। ठीक है, तो देखो एल मिल गया, एन अपॉन टू मिल गया, सी एफ मिल गया, एफ मिल गया और एच, एच यानी class length, class height 65 to 85, 85 to 105, यानी एच की वैल्यू 20 है। तो पहले हम ये सारी वैल्यूज़ जो है वो नोट कर लेते हैं। एल की वैल्यू आपको मिल गई 125, एफ की वैल्यू मिल गई 20, सी एफ की वैल्यू मिल गई 22 और एच की वैल्यू मिल गई है 20। चलिए अब ये सारी वैल्यूज़ मिल गई है, अब हमें सिर्फ फार्मूला में इसके वैल्यूज़ रखने हैं। फार्मूला लिख लेते हैं पहले, M is equals to L plus N upon two minus C F upon F into H. L की value 125 plus N upon two, N upon two की वैल्यू 34 थी, एन अपॉन टू की वैल्यू 34, सी एफ 22, एफ की वैल्यू 20 और एच की वैल्यू भी 20। तो यहाँ पे 20 और 20 ये कट सकते हैं। 125 प्लस 34 माइनस 22 यानी 12, 125 प्लस 12 तो ये आपका 137, ये आंसर हो गया। ये हुआ मीडियन का आंसर। क्वेश्चन में आप देखोगे तो लिखा है find median, mean and mode. तो मीन एंड मोड इसका आप होमवर्क में फाइंड करोगे। इससे पहले वाली दोनों एक्सरसाइज में आप मीन और मोड फाइंड करना सीख चुके हो, तो ये आपको होमवर्क में करना है। ओके, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें आपको मीडियन दी हुई है, एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। ऐसा ही एक टाइप का क्वेश्चन जो है वो हम एक्सरसाइज 14.1 में कर चुके हैं। पहले क्लास लिख लेते हैं, 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50 and 50 to 60। F I लिख लेते हैं हम 5, then x 20, 15, Y and five. Question ध्यान से रीड करो। क्वेश्चन में दिया हुआ है if the median of the distribution given below is twenty eight point five, find the value of X and Y. Median हमें 28.5 दिया हुआ है और साथ में इधर टोटल भी दिया हुआ है नीचे, टोटल एफ आई का टोटल दिया हुआ है 60। ठीक है, चलिए अब सी एफ निकालते हैं। पहला तो 5 लिखेंगे, फिर नीचे लिखेंगे 5 प्लस एक्स, फिर 20 प्लस होगा तो ये हो जाएगा 25 प्लस एक्स, 15 प्लस करोगे तो 40 प्लस एक्स, फिर ये हो जाएगा 40 प्लस एक्स प्लस वाई, ये हो जाएगा 45 प्लस एक्स प्लस वाई, क्योंकि 5 प्लस किया इसमें। ओके, अब लास्ट सम में भी मैंने आपको बताया था ये हमारा एन होता है और ये एन जो है वो हमेशा एफ आई के टोटल जितना ही होता है। तो यहाँ पे आप लिख दोगे कि 45 plus X plus Y is equals to 60। 45 उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, therefore X plus Y is equals to 60 minus 45 यानी 15। ये इक्वेशन नंबर 1 बना के हम साइड में रखेंगे, बाद में काम आएगी। ठीक है, ये जो सी एफ का लास्ट वाला नंबर होता है वो इसके टोटल जितना ही होता है। चलिए इतना हमने कर लिया। अब हमें मीडियन क्लास देखना है, मीडियन क्लास फाइंड करना है। लास्ट वाले सम में मीडियन क्लास हमने कैसे फाइंड किया, एन अपॉन टू की वैल्यू के हिसाब से। 34 था, 34 से जहाँ इंक्रीज़ हुआ उसके हिसाब से। लेकिन जब आपको अल्फ़ाबेट वाला सम आता है, एक्स और वाई वाला, ऐसे अल्फ़ाबेट वाला हो, तो इसमें आपको मीडियन क्लास मीडियन की वैल्यू से निकालना है। मीडियन दिया हुआ है 28.5, तो चेक करो 28.5 कौन सी रेंज में आएगा, यहाँ पे आएगा 20 से 30 के बीच में। तो ये आपका मीडियन क्लास हो गया, इस पे हमने बॉक्स बना लिया। तो देखो एल की वैल्यू 20 हो जाएगी, लिख लेते हैं साइड में L equals to 20, F की वैल्यू भी 20, सी एफ की वैल्यू क्या मिलेगी, जो मीडियन क्लास है उसके ऊपर वाला यानी 5 प्लस एक्स। एन, एन हमारा 60 है, 60 अपॉन टू लिखोगे, एन अपॉन टू यानी 60 अपॉन टू, तो ये हो जाएगा 30। और एच, एच की वैल्यू 10 है, देखो 0 टू 10, 10 टू 20।
ठीक है, तो ये पहले वैल्यूज हमने यहाँ पे लिख ली है और ये forty five plus x plus y sixty के इक्वल है, फोर्टी फाइव उधर ले लिया तो x plus y equals to fifteen, ये इक्वेशन नंबर वन मिल गया। चलो अब हम MEDIAN का फॉर्मूला लगाते हैं यहाँ पे। पहले फॉर्मूला लिखते हैं, M is equals to L plus N upon two minus C F upon F into H. M की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है twenty eight point five, L की value twenty plus N upon two यानी थर्टी, सी एफ की वैल्यू फाइव प्लस एक्स, ये ब्रैकेट में लिखनी है, ध्यान देना, ये डिवाइडेड में एफ, एफ की वैल्यू ट्वेंटी है और एच की वैल्यू टेन है। चलो अब इसमें हम पहले ये ट्वेंटी इस साइड ले लेते हैं तो माइनस हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा थर्टी। अगर ये आप ब्रैकेट खोलते हो तो minus five minus plus minus x divide में ट्वेंटी मल्टीप्लाई में टेन, ये ज़ीरो ज़ीरो कट हो गया। Twenty eight point five minus twenty तो एट पॉइंट फाइव बचेगा। थर्टी माइनस फाइव यानी twenty five minus x divide में टू है, टू मल्टीप्लाई में जाएगा तो eight point five multiply by two is equals to twenty five minus x, ये हो गया सेवनटीन, माइनस एक्स इस साइड जाएगा तो प्लस और सेवनटीन उस साइड जाएगा तो माइनस, तो एक्स की वैल्यू आपको एट मिल गई। अब ये वैल्यू आप इस इक्वेशन में रखोगे इन इक्वेशन नंबर वन, ये हम साइड में यहाँ पे कर लेते हैं, लिखेंगे putting x is equals to eight in equation number one. तो x plus y equals to eight था, x plus y equals to fifteen था, x की जगह एट लिखोगे, एट उधर जाएगा तो माइनस, यानी y is equals to seven मिल गया आपको। तो x की वैल्यू एट और y की वैल्यू सेवन, ये आपका आंसर हो गया। ओके, चलिए थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। पहले क्वेश्चन रीड करो थर्ड का। A life insurance agent found the following data for distribution of ages of 100 policy holders. 100 policy holders हैं, Calculate the median age if policies are given only to person having age 18 years onwards but less than 60 years. तो ये इंश्योरेंस पॉलिसी दे रहे हैं, किन लोगों को दे रहे हैं? जो 18 ईयर्स से ऊपर की एज के हैं और 60 ईयर्स से कम होनी चाहिए एज। चलिए, तो इसके पहले हम क्लास बनाएंगे। यहाँ पे आपको बिलो 20 ऐसा दिया हुआ है, पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं। एज, एज आपको इस तरीके से दी है, बिलो 20, बिलो 25, बिलो 30, ऐसे करके बिलो 60 तक है, 5 5 का डिफरेंस, 35, 40, 45, 50, 55 एंड 60। चलिए, number of policy holders, number of policy holders आपको दिया हुआ है 2, 6, 24, 45, 78, 89, 92, 98 एंड 100। चलिए, तो अब इसमें हम पहले क्लास बनाएंगे। देखो, क्लास बनाने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि इन लोगों ने जो इंश्योरेंस है वो सिर्फ 18 इयर्स के ऊपर वाली एज लोगों को दिया है। तो पहला क्लास होगा हमारा बिलो 20 है लेकिन अबव 18 है, तो फर्स्ट क्लास होगा 18 टू 20। बिलो 25 है यानी 20 टू 25, ऐसे करके आपका क्लास बन जाएगा। 25 टू 30, 30 टू 35, 40 टू 45, 35 टू 40 आएगा इधर, 35 to 40, then 40 to 45, 45 to 50, 50 to 55 and 55 to 60। अब हम एफ आई बनाएंगे।
यहाँ पे एफ आई में आपको ध्यान देना है कि बिलो ट्वेंटी दो लोग हैं, बिलो ट्वेंटी फाइव में सिक्स हैं, लेकिन जो लोग ट्वेंटी फाइव से नीचे हैं वो लोग ट्वेंटी से भी नीचे ही होंगे, है ना। सपोज़ किसी की एज बिलो ट्वेंटी फाइव वालों की हम ऐसा लिख देते हैं नाइनटीन नाइनटीन, दो जने की नाइनटीन एज है, twenty three, twenty four, twenty five, twenty four और ट्वेंटी टू। तो देखो ये छः लोग हैं जिनकी ट्वेंटी फाइव से कम है, लेकिन इनमें से दो लोग ऐसे थे जिनकी ट्वेंटी से कम थी, तो वो तो हम इसमें काउंट कर चुके हैं। तो ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव के बीच कितने लोग रहे बाकी? चार। मतलब आपको यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करते जाना है। ऐसे ही ट्वेंटी फोर में से सिक्स करोगे तो माइनस करोगे तो एटीन, फोर्टी फाइव में से ट्वेंटी फोर माइनस करोगे तो ट्वेंटी वन, सेवेंटी एट में से फोर्टी फाइव माइनस करोगे तो थर्टी थ्री, एटी नाइन में से सेवेंटी एट माइनस करोगे तो इलेवन, नाइन्टी टू में से एटी नाइन यानी थ्री, नाइन्टी एट में से नाइन्टी टू यानी सिक्स, और हंड्रेड में से नाइन्टी एट यानी टू। ये आपका एफ आई हुआ। अब वापस आपको सी एफ निकालना है। सी एफ यानी अगेन प्लस करते जाओगे तो टू फिर सिक्स ट्वेंटी फोर, तो आप नोट करोगे कि यही आपका सी एफ बनेगा। ओके, तो एन अपॉन टू यहाँ पे एन की वैल्यू आपको लास्ट वाली जो है वो हंड्रेड मिल रही है, तो N upon two is will be hundred upon two, that will be fifty. अब देखो फिफ्टी से बड़ी वैल्यू कहाँ पे हुई, यहाँ पे, तो ये हमारा मीडियन क्लास बन जाएगा। यहाँ पे आपको एल की वैल्यू मिल जाएगी थर्टी फाइव, एफ की वैल्यू मिल जाएगी थर्टी थ्री और सी एफ की वैल्यू मिल जाएगी फोर्टी फाइव। एच की value twenty two twenty five, twenty five to thirty है, यानी एच की वैल्यू हम फाइव लेंगे। चलिए अब M is equals to N L plus N upon two minus C F into H.
L की value thirty five, N upon two fifty, C F forty five, upon में जो एफ़ है वो है थर्टी थ्री, मल्टीप्लाई में एच है वो है फाइव। चलिए इन्हीं वैल्यूज़ को सॉल्व करते हैं। पहले लिखना है आपको थर्टी फाइव प्लस फिफ्टी में से फोर्टी फाइव गया यानी फाइव, डिवाइड में थर्टी थ्री है, मल्टीप्लाई में फाइव है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को थर्टी थ्री से डिवाइड करना है, डिवाइड कर लेते हैं साइड में। थर्टी थ्री की टेबल में ट्वेंटी फाइव तो आएगा नहीं, तो ज़ीरो पॉइंट लगा के ज़ीरो यूज़ करोगे। थर्टी थ्री की टेबल में टू फिफ्टी से पहले थर्टी थ्री सेवन आएगा, टू थर्टी वन, माइनस करोगे तो नाइनटीन आएगा। थर्टी थ्री की टेबल में वन नाइन्टी से पहले थर्टी थ्री फाइव ज़ा one sixty five, twenty five remainder, two fifty आ गया वापस, टू फिफ्टी से पहले वही आएगा सेवन। इसका मतलब zero point seven five seven five ये आपका चलता रहेगा। तो thirty five point seven five seven five. जब थर्ड डिजिट फाइव से बड़ी होती है तो हम सेकंड डिजिट एक इंक्रीज़ कर देते हैं, यानी thirty five point seven six, ये आपका आंसर हो गया। चलिए थर्ड क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। और फोर्थ नंबर कर लेते हैं। फोर्थ नंबर में जैसे आप क्वेश्चन देख रहे हो, क्लास ये जो मेज़रमेंट्स है फोर्टी लीव्स की मेज़रमेंट ली है, वन हंड्रेड एटीन से वन ट्वेंटी सिक्स मिलीमीटर वाली जो नंबर ऑफ़ लीव्स हैं यानी एफ आई, ये है थ्री। फिर वन ट्वेंटी सेवन से वन थर्टी फाइव। तो देखो यहाँ पे कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है। कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी करने के लिए, जैसे कि लास्ट टाइम भी आपको बताया था, जब ऐसे फ्रिक्वेंसी कंटिन्यूस नहीं होती तो हम लोअर लिमिट से ज़ीरो पॉइंट फाइव माइनस करते हैं, यानी ये हो जाएगा one hundred seventeen point five और इसमें पॉइंट फाइव इंक्रीज़ होगा। वैसे ये हो जाएगा one twenty six point five, one thirty five point five. तो देखो हो गई कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी। अब आपको ऐसे ही चलाना है, one thirty five point five to one forty four point five, one forty four point five to one fifty three point five, one fifty three point five to one sixty two point five, one sixty two point five to one seventy one point five, one seventy one point five to one eighty point five. F I लिख लेते हैं, थ्री के बाद five, nine, twelve, five, four, two. C F लिख लेंगे, पहले थ्री फिर eight, eight plus nine seventeen plus twelve twenty nine plus five thirty four, thirty eight and plus two forty. चलिए तो एन अपॉन टू पहले निकालेंगे, N upon two will be forty upon two, that will be twenty. देखो ट्वेंटी से वैल्यू कहाँ बढ़ रही है, यहाँ पे, तो ये आपका मीडियन क्लास हो गया। यहाँ पे आपको एल की वैल्यू मिल गई, ये एफ़ की वैल्यू मिल गई और ये आपको सी एफ की वैल्यू मिल गई। ओके, तो ये सारी वैल्यूज़ लिख के आपको होमवर्क में ये सम सॉल्व करना है। ओके, तो फाइव सिक्स सेवन ये सम्स भी आपको इसी टाइप के हैं, इनमें भी कोई चेंज नहीं है, बहुत ही सिंपल वाले मीडियन वाले ही हैं सब। तो question five six and seven भी आपको होमवर्क में सॉल्व करना है। मेथड आपको तीनों जो मैंने चार क्वेश्चंस करवाए हैं उनमें आपको पूरा मेथड समझ में आ गया होगा। इसी मेथड को फॉलो कीजिए और सारे सम्स जो है वो होमवर्क में कंप्लीट कीजिए। होमवर्क करने के बाद उसके सारे पिक्स निकाल के मुझे सेंड करने हैं। Okay, so start working now. चलिए बाय बाय।